नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सावन के महीने में भोलेनाथ माँ पार्वती की आप लगातार पूजा कर रहे हैं और जब भी विवाह शादी के लिए आप पूजा करने जाएं भोलेनाथ माँ पार्वती की मंदिर में बाहर, मैं घर की बात नहीं कर रही हूँ, मैं मंदिर की बात कर रही हूँ जहाँ आप बाहर शिवलिंग की पूजा करने जाते हैं। तो जब भी शिवलिंग की पूजा करने जाएँ तो सावन समाप्त होने से पहले पहले विशेष तौर से कहूँगी सोमवार को लेके आएँ, नहीं तो किसी भी दिन अपने विवाह शादी का बंधन खोलने के लिए, चूँकि आप जानते हैं कि जित कोई भी ग्रह, कितने भी क्रूर ग्रह हों, पापी ग्रह हों, आपकी जन्म कुंडली में जो विवाह के रुकावट बने हुए हैं वो सारे दूर करने की अगर क्षमता किसी में है, आ, किसी में तेज है, तो वो है भोलेनाथ। शिव शंकर भगवान है जो आ, सारे रुकावटें दूर करके आपके विवाह के बंधन खोलते हैं। तो जब भी आप जाएं वहाँ पर मंदिर में शिवलिंग की पूजा करने के लिए, तो मंदिर से आते हुए सावन समाप्त होने से पहले पहले कुछ चीज़ें जो मैं आपको बता रही हूँ वो ज़रूर लेके आएँ वहाँ से, और चाहे एक ही बार में ले आएँ, चाहे जितनी बार भी मंदिर जाएँ तब एक एक बार एक एक चीज़ लेते आएँ, लेकिन लाएँ ज़रूर। और ला के उनको किस तरह से कैसे प्रयोग में लेना है ये बता रही हूँ कि कैसे आप उन चीज़ों को रखेंगे और उनसे क्या लाभ होने वाला है। सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगी कि जो आपके धतूरे का पौधा होता है, उसके फूल चढ़े हों, उसके पत्ते चढ़े हुए हों वहाँ पर, तो या उसका फल जो होता है वो चढ़ा हुआ हो, तो आप ज़रूर लेके आएँ। ये जो फल होता है इसको ज़रूर लेके आएँ। भोलेनाथ की कृपा से आपके अगर जन्म कुंडली में काल सर्प दोष है तो वो भी दूर होगा, क्योंकि भोलेनाथ का अंश जो है भैरव देव, ये उन्हीं से उपजा हुआ फल है ये, और तुरंत ये आपके सारे रुकावटें, सारे बंधन खोलता है, सारे परेशानियां दूर करता है विवाह की, और विवाह योग बनाता है। इसलिए जहाँ पर भैरव देव हैं वहाँ कोई रुकावटें, कोई विघ्न बाधाएं होती ही नहीं हैं। तो आप ये धतूरे का पौधा ज़रूर लाएं और ला के अपने पूजा घर में सहेज कर रखें। बेटे बेटियां विवाह शादी के लिए अपने घर में रख सकते हैं। दूसरा कहूँगी कि भस्म आप ज़रूर लेके आएँ जो भोलेनाथ को लगाई गई हो। वहाँ पर जो भस्म होती है उसको जब भोलेनाथ के लगाया गया हो तो भोलेनाथ के लगी हुई भस्म ज़रूर लेके आएँ और ला के अपने घर में छिड़कें जल में डाल के, या फिर उसको अपने नहाने के पानी में डालकर छिड़क नहाएं। आपके तुरंत सारी परेशानियां दूर होंगी, सारे बंधन जितने भी रुकावटें हैं वो सब दूर हो जाएंगी। तीसरा आपको कहूँगी कि बेलपत्र वहाँ पर चढ़े हुए होते हैं भोलेनाथ के, बेलपत्र आपको जितने मिले, पाँच, दस, ग्यारह, सात, जितने भी मिल जाएं वो लेके आइए, ला के एक माला बना के आपके घर में रखिए। जितनी भी रुकावटें हैं, नेगेटिविटी है, आपके लिए परेशानियां खड़ी हुई हैं, हर चीज़ के लिए, विवाह के साथ साथ ही नौकरी, जॉब और आपके धन, उस सारी की भी दिक्कतें परेशानियां आपकी दूर होंगी। वो ज़रूर ला के रखें आप। और बेलपत्र को थोड़ा बहुत खाना चाहें तो खा भी सकते हैं, आपके अंदर की भी सारी दिक्कतें दूर होंगी। तीसरा आपको ये कहूँगी कि आप वहाँ से फूल ला सकते हैं, जो भोलेनाथ को चढ़ते हैं वो फूल लेके आएँ, फूल ला के अपने घर में रखें, पूजा घर में सहेज कर रखें, आपके सारे काम बनते चले जाएंगे बिगड़े हुए। तीसरा आपको ये कहूँगी कि वहाँ की मिट्टी ला के रखें आप। माँ पार्वती का आशीर्वाद होता है उस मिट्टी में, जो मंदिर की मिट्टी होती है, उसको ला के अविवाहित बेटे बेटियाँ पानी में डाल कर नहाएं, आपके सारे बंधन विवाह के खुल जाएंगे, परेशानियाँ सारी दूर हो जाएंगी। इसके साथ ही अगर आप वहाँ से थोड़ा गंगा जल, दूध, दही जो चढ़ता है वो भी ला के रखें अपने घर में, पूरे घर में छिड़के, खुद भी खुद भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करें तो विवाह की सारी परेशानियां दूर होंगी, घर की हर परेशानी दूर होगी आपकी। आप इसको ला के यूज़ करके देखें इतनी चीज़ें घर में, आप देखेंगे कि जिस दिन ला के रखेंगे उसके अगले दिन से ही आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। विशेष तौर से विवाह के बांधे हुए सारे बंधन खुल जाएंगे जन्म कुंडली से, जो कुछ भी है वो सारी परेशानियां दूर होंगी। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.